नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, Salaried Person के लिए टैक्स प्लानिंग कैसे करें, आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं। और जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, tax planning for salaried person 18 lakh income and 0% tax, और आपने थंबनेल पर भी देखा होगा। तो क्या 18 लाख इनकम पर 0% टैक्स हो सकता है? तो बिल्कुल हो सकता है। इसके लिए आपको काफ़ी सारी इन्वेस्टमेंट करनी होगी और वो ऐसी कौन-कौन सी इन्वेस्टमेंट है आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए ऐसी बेनिफिशियल वीडियोस के लिए। और यदि अभी तक आपने नोटिफिकेशन बेल को ऑन नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँगा तो सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगी। और दोस्तों, यदि आप एक्सपर्ट से अपनी टैक्स प्लानिंग या आईटीआर फाइलिंग या आईटीआर कंप्यूटेशन तैयार कराना चाहते हैं तो दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब जैसे एक पर्सन की जो बेसिक सैलरी है वो है 18 लाख रुपए। अब मैं यहाँ पर अलाउंसेस की बात नहीं करूँगा क्योंकि वो डिपेंड करता है कंपनी पर, आप किस कंपनी में वर्क कर रहे हैं, वो कैसी कंपनी है, आपको अलाउंसेस देगी या नहीं देगी, वो किस पर डिपेंड करता है, कंपनी पर। तो यहाँ पर मैं अलाउंसेस की बात बिल्कुल भी नहीं करूँगा क्योंकि वो डिपेंड करता है किस पर, कंपनी पर। लेकिन एचआरए, देखिए एचआरए की मैं यहाँ पर बात करूँगा क्योंकि यदि कंपनी की तरफ से आपको एचआरए मिल रहा है, ठीक है, तो आप उसको भी क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे इस पर्सन को एचआरए मिला है 4 लाख रुपए, और जो एचआरए होता है इसकी कैलकुलेशन होती है और उसके अकॉर्डिंग ही एचआरए कैलकुलेट होता है। अब यदि एचआरए रिसीव नहीं हुआ है तो उसके लिए क्या करना चाहिए, ऐसी कौन सी डिडक्शन है जो हमें लेनी है, वो आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। अब इसके बाद है पचास हज़ार रुपये स्टैंडर्ड डिडक्शन। अब देखिए, आप किसी भी सेक्टर में Salaried employee हैं, चाहे आप गवर्नमेंट सेक्टर में हैं या आप प्राइवेट सेक्टर में हैं, लेकिन आप एक Salaried Person हैं, तो आपको पचास हज़ार रुपये की स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाती है, चाहे आपकी सैलरी कितनी भी क्यों ना हो, ठीक है। ये एक फ्लैट पचास हज़ार रुपये की डिडक्शन है जिसको बोलते हैं स्टैंडर्ड डिडक्शन। तो यहाँ पर इसको पचास हज़ार रुपये की डिडक्शन मिल गई। अब यहाँ पर टोटल ग्रॉस इनकम कितनी होगी, तेरह लाख पचास हज़ार रुपये। हुआ क्या, जो हमारी बेसिक सैलरी थी उसमें से एचआरए हमने लेस किया, फिर स्टैंडर्ड डिडक्शन लेस किया, तो कितनी होगी टोटल ग्रॉस इनकम, तेरह लाख पचास हज़ार रुपये, ठीक है। अब हम बात करते हैं अदर डिडक्शन की।
अब मैं बात करता हूँ डिडक्शन एट्टी सी की। अब इस पर्सन ने अपनी एल आई सी की हुई थी, अपनी अपनी वाइफ की और बच्चों की, ठीक है। पीपीएफ अकाउंट में भी इन्वेस्टमेंट थोड़ी की हुई थी, जिसकी ट्यूशन फ़ी यहाँ पर क्लेम की गई थी, ठीक है। तो ओवरऑल जो इसकी टोटल जो डिडक्शन है वो थी डेढ़ लाख रुपए, जिसमें कि एल आई सी कराई हुई थी, पीपीएफ अकाउंट भी ओपन कराया हुआ था और एक चिल्ड्रन ट्यूशन फ़ी भी थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम मैक्सिमम टू चिल्ड्रन ट्यूशन की डिडक्शन यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद इसने मेडिकल इंश्योरेंस भी कराया हुआ था, जिसमें कि हम अपना अपनी वाइफ का या बच्चों का कराते हैं तो इसमें पच्चीस हज़ार रुपये डिडक्शन ले सकते हैं। लेकिन यदि आपके पेरेंट्स सीनियर सिटीजन है उस कंडीशन में आप पचास हज़ार रुपये की डिडक्शन ले सकते हैं। तो इसके जो पेरेंट्स थे वो सीनियर सिटीजन थे और तो इसकी जो डिडक्शन है वो पचास हज़ार रुपये इसको मिल गई इस पर्सन को, ठीक है। अब उसके बाद deduction eighty total amount paid towards interest on loan taken of higher education loan. अब इसकी जो एक चिल्ड्रन था उसकी ट्यूशन फ़ी तो यहाँ पे इसने क्लेम कर ली, लेकिन एक जो चिल्ड्रन था वो उसके लिए इसने हायर एजुकेशन लोन लिया और जो हायर एजुकेशन लोन लिया था उस पर इंटरेस्ट पे किया था कितना, ढाई लाख रुपए। कितना किया था, ढाई लाख रुपए। तो ढाई लाख रुपए पूरी की पूरी डिडक्शन यहाँ पर मिल गई। तो इसमें यही लिखा हुआ है total amount paid towards interest on loan taken on higher education loan. यदि आपने हायर एजुकेशन लोन लिया हुआ है और उस पर जो इंटरेस्ट पे किया हुआ है उसकी कोई लिमिट नहीं है, कितना भी हो सकता है, जितना भी आपने इंटरेस्ट पे किया है तो सभी की यहाँ पर डिडक्शन मिल जाएगी, किसमें, एट्टी ई में, ठीक है। तो इसने एक हायर एजुकेशन लोन लिया था एक चिल्ड्रन के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर ढाई लाख रुपए इसने इंटरेस्ट पे किया था तो इसकी डिडक्शन इसको मिल गई। फिर इसने पीएम केयर फंड में एटीजी के तहत डोनेशन की हुई थी। अब इसने डोनेशन की हुई थी पीएम केयर फंड में, जो कि इसे पचास हज़ार रुपये सौ परसेंट डिडक्शन मिल गई। अब एटीजी में क्या होता है, एटीजी में टू कैटेगरी है, फिफ्टी परसेंट और हंड्रेड परसेंट, ठीक है। लेकिन उसमें अलग अलग कंडीशन है और अलग अलग कैटेगरी दी हुई फिफ्टी परसेंट और हंड्रेड परसेंट की, तो आप उसको चेक कर सकते हैं। तो इसमें पीएम केयर फंड में पचास हज़ार रुपये डोनेशन किया था, जिसकी पूरी की पूरी यहाँ पर डिडक्शन इस पर्सन को मिल गई। अब हम बात करते हैं एट्टी जी जी। अब यदि किसी पर्सन को एच आर ए रिसीव्ड नहीं हो रहा है, ठीक है, ये एच आर ए यदि रिसीव्ड नहीं हो रहा है तो उसको क्या करना है, वो एटी जी जी की डिडक्शन ले सकता है। कब? एच आर ए नोट रिसीव्ड, जब एच आर ए नहीं मिल रहा है। लेकिन इसकी भी कुछ कंडीशंस हैं, ठीक है, इसके ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है, आप उसको देख सकते हैं या आप गूगल पर सर्च करके भी देख सकते हैं एट्टी जी जी की कंडीशंस को। इसमें काफ़ी सारी कंडीशंस दी हुई है, तभी आप एट्टी जी की डिडक्शन ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी है नहीं क्योंकि इसको एच आर ए मिला हुआ है। अब, अब इस पर्सन ने एक हाउसिंग लोन लिया हुआ था, ठीक है, और वो थी रेंटल प्रॉपर्टी। लोन लेके, ठीक है, उसको रेंट पे दे दिया, ठीक है। अब जो वो लोन पे कर रहा है उस पर जो इंटरेस्ट है इसने पे किया साढ़े तीन लाख रुपए। Housing loan deduction under section 24 self occupied property या रेंटल प्रॉपर्टी। अब देखिए, आपने कोई हाउसिंग लोन लिया हुआ है, लेकिन इसमें दो कंडीशन है, या तो ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी हो या रेंटल प्रॉपर्टी हो। यदि आपकी ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है तो उसमें जो आपने हाउसिंग लोन लिया हुआ है और उस पर जो इंटरेस्ट पे किया हुआ है उसकी मैक्सिमम दो लाख रुपए तक आप डिडक्शन ले सकते हैं। कब? जब आपकी प्रॉपर्टी ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है। लेकिन आपने हाउसिंग लोन लिया हुआ है और आपकी वो प्रॉपर्टी रेंटल है तो उस पर जो आपने इंटरेस्ट पे किया है उसकी कोई लिमिट नहीं है। उसमें दो लाख, चार लाख, पाँच लाख जितना भी आपने इंटरेस्ट पे किया है वो जितना भी इंटरेस्ट होगा उस सभी की यहाँ पर डिडक्शन मिल जाएगी। अब इसने एक हाउसिंग लोन लिया हुआ था इस पर्सन ने, ठीक है, लेकिन वो जो प्रॉपर्टी थी वो रेंट पे दी हुई थी, यानी कि रेंटल प्रॉपर्टी थी, तो इसलिए इसने साढ़े तीन लाख रुपए इंटरेस्ट पे किया और इसे यहाँ पर साढ़े तीन लाख रुपए डिडक्शन मिल गई अंडर सेक्शन 24, ठीक है। तो अब हमने क्या किया, अभी टोटल ग्रॉस इनकम थी तेरह लाख पचास हज़ार रुपये, ठीक है। अब तेरह लाख पचास हज़ार रुपये में से हमने माइनस करा एट्टी सी की डिडक्शन, ठीक है, ये माइनस की, फिर मेडिकल इंश्योरेंस में जो इन्वेस्टमेंट की हुई थी ये माइनस करी, फिर जो हायर एजुकेशन लोन लिया हुआ था जो इंटरेस्ट पे किया था वो हमने माइनस की डिडक्शन, और हमने जो डोनेशन किया था वो माइनस की, फिर उसके बाद जो हाउसिंग लोन लिया हुआ था वो हमने माइनस की। माइनस करने के बाद अब हमारी जो टैक्स की लायबिलिटी है, जो टोटल टैक्सेबल इनकम है वो है पाँच लाख रुपए। अब मैं आपको बता दूं, देखिए ढाई लाख रुपए होती है हमारी एग्जेम्प्ट, ढाई लाख पर कोई भी टैक्स नहीं होता है। लेकिन यदि हम ढाई लाख पर फाइव परसेंट टैक्स कैलकुलेट करें तो कितना हो गया, साढ़े बारह हज़ार रुपये। अब यदि हमारा साढ़े बारह हज़ार रुपये टैक्स है तो उसकी एक रिबेट है, रिबेट अंडर सेक्शन 87A। यदि आपका टैक्स साढ़े बारह हज़ार रुपये तक बनता है तो उस पर आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना।
ठीक है, तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि पाँच लाख एग्जाम्प्ट है। मतलब वैसे तो ढाई लाख रुपए एग्जाम्प्ट है, लेकिन एक नॉर्मली तौर पे कह सकते हैं फाइव लाख पर कोई भी टैक्स नहीं है और एक सिंपल वे में कह सकते हैं कि एग्जाम्प्ट है। तो टोटल टैक्सेबल इनकम कितनी होगी, पाँच लाख रुपए। अब मैं आपको बता देता हूँ, देखिए ये सब डिपेंड करता है आपकी इनकम पर। अब मैं आपको बता देता हूँ टैक्स प्लानिंग के बारे में। देखिए टैक्स प्लानिंग डिपेंड करता है आपकी इनकम पर, कितनी आपकी इनकम है उसके अकॉर्डिंग ही आपको इन्वेस्टमेंट करनी होगी। ठीक है, आपकी ऐसा नहीं है कि अट्ठारह लाख रुपए हो, इससे ज़्यादा भी हो सकती है, बीस हो सकती है, पच्चीस हो सकती है, या दस लाख रुपए हो सकती है, आठ लाख रुपए हो सकती है, सात लाख रुपए हो सकती है। ठीक है, लेकिन फिर भी मैं आपको टैक्स प्लानिंग के बारे में बता देता हूँ और कौन-कौन सी आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, ठीक है, वो आपको मैं बता देता हूँ। अब देखिए जैसे कि एट्टी सी की है, एल आई सी अपनी करा लीजिए, हो सके तो पी पी एफ अकाउंट खुलवा लीजिए जिसमें कि आठ से दस परसेंट इंटरेस्ट रेट मिल जाता है ईयरली। अब मैं बात करता हूँ मेडिकल इंश्योरेंस की, तो आप मेडिकल इंश्योरेंस अपना करा लीजिए। ठीक है, ये ज़रूरी नहीं है कि आप पच्चीस हज़ार रुपये ईयरली ही कराएं, कम भी करा सकते हैं। ठीक है, अपनी इनकम के अकॉर्डिंग। या आपका कोई चिल्ड्रन ऐसा है जो आप चाहते हैं हायर एजुकेशन लोन लेना, तो उसकी भी आप डिडक्शन ले सकते हैं। ठीक है, अब बात करें डोनेशन की, ये कोई ज़रूरी तो नहीं है कि सभी डोनेशन करें। ठीक है, जिसकी कम इनकम होगी वो डोनेशन कैसे करेगा, तो ऐसी बात नहीं है। यदि आपकी इनकम ज़्यादा है तो आप डोनेशन भी कर सकते हैं, तो उसकी डिडक्शन आपको मिल जाएगी। ठीक है, अब एटी जी जी यदि आपको एच आई रिसीव्ड नहीं हो रहा तभी आप इसको ले सकते हैं। लेकिन अब इसमें जो सबसे ज़्यादा जो ज़्यादा अमाउंट की डिडक्शन है वो किस में है, वो है हाउसिंग लोन में। ठीक है, यदि आपको नीड है तो आप इसमें करा लीजिए हाउसिंग लोन। उसमें आप मैक्सिमम यदि ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है तो दो लाख रुपए उसमें इंटरेस्ट पर डिडक्शन ले सकते हैं। यदि रेंटल प्रॉपर्टी है तो उस पर कोई लिमिट नहीं है, जितने भी आपने इंटरेस्ट पे किया है सभी के सभी इसमें क्लेम हो जाएगा। ठीक है, तो आपको जो टैक्स प्लानिंग करनी है वो करनी है अपनी इनकम के अकॉर्डिंग। और इसके अलावा कुछ डिडक्शंस हमारी ऐसी होती हैं जो कि डिसेबिलिटी की होती हैं, ठीक है, या इसमें स्पेशल डिसीज़ की होती हैं, ठीक है, वो कंडीशन सिचुएशन अलग होती है, ठीक है, वो सभी के साथ नहीं होती। लेकिन मैंने आपको बता दिया है जो ज़्यादातर ये इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं, ठीक है, और आपके लिए बेनिफिट ही होगा ये इन्वेस्टमेंट करने में। अब मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ किसके बारे में, इनकम टैक्स स्लैब रेट के बारे में।
और देखिए मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, जब आप ओल्ड रिजिम में जाएंगे तभी आप ये डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं, अदरवाइज यदि आप न्यू रिजिम में जाएंगे तो ये डिडक्शन आप क्लेम नहीं कर सकते। ठीक है, ये जो मैंने आपको टैक्स प्लानिंग बताई है ये सिर्फ बताई है ओल्ड रिजिम के लिए, ओल्ड स्लैब रेट के लिए। ठीक है, अब आप कहेंगे न्यू स्लैब रेट में जाते हैं तो हमें तो नुकसान हो जाएगा, तो न्यू स्लैब रेट जो है वो सिर्फ उस पर्सन के लिए है जिसने अपनी इन्वेस्टमेंट नहीं की हुई है या बहुत कम की हुई है, उसको बेनिफिट हो रहा है न्यू स्लैब रेट में जाने के लिए। अब न्यू स्लैब रेट में बेनिफिट क्यों होगा? अब जैसे कि हमारा फाइव लाख पे फाइव परसेंट होता है, साढ़े बारह हज़ार रुपये बनता है, तो उस पर रिबेट मिल जाती है। जैसे कि मैंने आपको बताया था पाँच लाख रुपए एक नॉर्मली तौर पे देखें तो हमारा एग्जाम्प्ट होता है। अब पाँच लाख से दस लाख पर बीस परसेंट टैक्स कैलकुलेट होता है, किसमें? ओल्ड स्लैब रेट में। ठीक है, दस लाख से ऊपर फ्लैट तीस परसेंट। अब बात करें हम न्यू स्लैब रेट की, तो इसमें पाँच लाख ये भी एग्जाम्प्ट ही है एक तरह से, साढ़े सात लाख यदि आपकी इनकम है, ठीक है, तो पाँच से साढ़े सात लाख पर दस परसेंट टैक्स कैलकुलेट होगा। ठीक है, और दस लाख तक मतलब साढ़े सात से दस लाख पर पंद्रह परसेंट, दस लाख से साढ़े बारह लाख पर बीस परसेंट, साढ़े बारह से पंद्रह लाख पर पच्चीस परसेंट और पंद्रह लाख से ऊपर फ्लैट तीस परसेंट है। ठीक है, यदि आपकी इनकम पंद्रह लाख रुपए तक है तो आपको बेनिफिट मिल जाएगा न्यू स्लैब रेट में। कब? जब आपकी इन्वेस्टमेंट कम है या आपने इन्वेस्टमेंट की नहीं है, तो आपको न्यू स्लैब रेट में जाना ही बेनिफिट होगा। ठीक है, तो दोस्तों ये थी Salaried Person के लिए टैक्स प्लानिंग। तो मैंने आपके लिए भी बता दिया है आपको कौन-कौन सी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। ठीक है, आप देख लीजिएगा। पाँच लाख जैसे एग्जाम्प्ट होती है, ठीक है, आपकी सात लाख है तो आप उसके अकॉर्डिंग करा सकते हैं। आठ लाख है, नौ लाख है, दस लाख है या उससे ज़्यादा है, ठीक है, आप अपनी इनकम के अकॉर्डिंग ही इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जो बताएं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।